मैं इलावां में टाप किया उन्होंने तीसरा रंग पाया बहुत खुशी का महौल था सार मेरे पुरे गाउं में जसन था और हम लोग गाउं में बहुत अच्छा स्वागत हुआ सब लोग अनका एक बहु जो है मेरे घर के आगे पीछे रहता है बंदूग लेके घुम रहा है और यहां तक ही जोती महौरिया अपने पत्का दूर प्योग करते हुए को आप जानते हैं जोती को अ सब्सक्राइय कि जीए और ने के बाद अपने अपने पत्न को अइसे धोगा गाया है तो यह बरेरी के रहने मारी छोटान की आवरा आपने बच्री सथ हर हैं तो जूडब यह जुडव़ा बच्यों को साथ रहती थी सब को मिलना चाहिए और देखो बात यहां पर आती है आलोफ मोर्या की तो वह चाहते थे कि उनको बीबी को पढ़ा कर बड़े आदमी बने क्योंकि वह ऐसे में गर्म चाहिए तो उनकी वाइद को पढ़ा कि मैं आगे बढ़ा होगा और उनकी वाइद ने उनको दोखा ही दे पत्मी को नहीं पढ़ाएगा और हर फुमिंस के सथ नायन साफी होगी तो इससे चाहिए कि सरकार को इनको जलसील सजा देनी चाहिए और इनको इनके पस से हटा देना चाहिए तकि हर वुमिंस को फट्टा दिने का मोका मिले और आगे बढ़े तो सरकार साथ भी घाटा हो पर यह तो उना चाहिए बिल्कुल और देखो ना भाई आलक मोर्या की बीवी नहीं नहीं उनके भाईयों ने विए उनको बहुत परिशान किया जब उनके बाईयों ने उनके बंदूग लेके ताल ली कि अब उनको नहीं छोड़े तो अब खुशे के बाद यह है कि कैसे लगी आपको लाइक करें कमेंट करें और सब्सक्राइब करें